हेलो स्टुडेंट्स अपना कुल यूट्यूब चेनल पर एक बाद फिर से आपका स्वाधत है डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदर राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास 10 उडान बेच के पॉलिनोमियल जेप्टर का लेक्चर नमबर 4 लेक्चर नम किसी एक लिनियर पोलिनोमियल का जीरो के से फाइंड किया जाता है लिनियर पोलिनोमियल अगेरा क्या होता है यह सारी चीज़ें मैंने शुरू के तीन लेक्चर में आप लोगों को नहीं देखा है तो पहले जाके तीन लेक्चर को देखिए उसके बाद में लेक्चर होंगे उनके बीच में रिलेशन क्या होता है उसको भी हम जानने की कोशिस करेंगे यह बहुत ही छोटा वीडियो होने वाला है 20-25 मिनट से भी कम का वीडियो यह होगा तो चलिए सुन करतें तो देखो सबसे पहला ही टोपिक है अमारा जीरो फें लीनियर को सभ्णने से हम यह देखते है कि लीनियर को अच्छल में होता कैसा है दिखेगा कैसा और लिखा कैसे जाता है तो कोई भी लीनियर को बाता है जिसकी कितनी यह वाँ यह अपर चुकिए टाइप्स पाड़ा है उस में दे दिखता है P X is equal A X plus B यहां ध्यांद अपना A 0 नहीं होना चाहिए क्यों नहीं होना चाहिए क्योंकि A 0 हो गया तो यह पूरा term 0 हो जाएगा only बचा B B constant है तो यह फिर linear polynomial नहीं हो कि यह क्या बन जाएगा constant polynomial बन जाएगा इसलिए B 0 नहीं होना चाहिए और A और B की जगए पर क्या होना चाहिए कोई बिल्याल नहीं हो सकता है और एक्जांपल जैसे यहां पर लिखा P X is equal 2X plus 1 तो यहां पर देखो A के अगर compare करोगे तो A की जगए पर 2 है और B की जगए पर कितना है 1 है I hope एचीज आप लोगों को समझ में आगे होगी यहां पर X के highest power की तो ही दिखी है 1 दिखी है इसलिए आप इस polynomial को क्या बोलना है linear polynomial बोलना है तो देखो तो इस type का अबर कोई polynomial दिखता है A X plus V type का जिसके अंगा degree 1 है तो ऐसे polynomial को हम linear polynomial बोलते है लेकिन हमारा major purpose यह है कि linear polynomial के 0 कैसे find करें हमारा main account तो यही था ना कि 0 हमारेको find करना linear polynomial का इसको समझता द्यान से देखना पहले जिरो एक तो होता है दो टाइप के कैसा यहां पर बनते है एक तो 0 है या या यह चेक करके बताना है तो हमें क्या करना है वेडियाबल की वेडियू पुट करके अगर हमारा result कितना आ जाता है जीरो आ जाता है तो हम बोलेगे कि वहाई जीरो है अधरवाइस नहीं तो जीसे यहां पर मैं एक जांपन से आपनों को यह चीज़ समझाता हूं फिर सेकंड टाइप पर कैसा कैसा बनता वो समझता है तो देहूं लिए जीरो है यहां यहां पर चेक करते हैं और देखते हैं अगर इजल निकल के आती है तो बोलेंगे कि यह क्या है जीरो है अधरवाइस नहीं है तो देखो 2 multiply minus 1 upon 2 plus 1 होगा 2 से 2 divide होगे minus 1 plus 1 आगे सोन करोगे 0 तो हम वो देखें कि यह वाला इसका एक 0 है यह चीछ तो समझ में आगे लेकिन यहां हमें 0 चेक नहीं करना है 0 find करना है तो find क्या करें अब इसमें उल्टा चलेंगे देखो यहां पर x ब्राबर minus 1 upon 2 पुट करने पर रिजल कितना आया जीनो अब उल्टा चलोगे तो क्या करो इस polynomial को किसके बराबर पुट कर दो जीनो के बराबर पुट कर दो तो हमें किसकी value मिल जाएगी x की value मिल जाएगी मैं वापस से बोलता हूं देखो अभी हमने क्या किया x ब्राबर minus 1 by 2 पुट किया तो हमें रिजल मिला जीनो हमें क्या करना था चेक करना था लेकिन इस बार हमारे को इस x की value ही पता कर दिए कि जिसके उपर polynomial की value 0 होती है तो मुल्टा reverse os में चलेंगे हम polynomial को starting में 0 के ब्राबर पुट कर देंगे और उससे x की value निकल के आएगी वह जो x की value निकल के आएगी वह हमारा क्या होगा 0 होगा तो क्या करेंगे देखो 0 क्या करना है तो क्या करो पुट px equal 0 यह दिमाग में बिठा लो कि किसी भी polynomial का अगर 0 फाइंड करना है तो नहीं इस polynomial की value को 0 के ब्राबर पुट कर दो वहां से क्या होगा x की जो value आईगी यह हमाना क्या होगा 0 होगा तो देखो यहां पर पॉलिदो मेल का px वो कितना था ax plus b इसको किसके ब्राबर पुट करेंगे 0 के ब्राबर पुट करेंगे तो यहां पर क्या होगा ट्रांस्कोजिंग करोगे पहले b उदर जाके किसका हो जाएगा minus का b और a इदर multiply में इदर आके divided हो जाएगा x ब्राबर minus b upon a ही क्या है हमारे polynomial का 0 होगा अब यह 0 है तो मैंने अगर इसको मैं वापस से इस polynomial में पूट करके देखूं तो रिपर कितना मिलना चाहिए 0 मिलना चाहिए otherwise यह वाला 0 हो गई ही तो पूट करके भी देख लेते हैं तो देखो इसको वेडिफाइब करके दिखा रहा है तो हम क्या करेंगे इस पोलिजोमेल में एक्स की रिगा पे माइनस भी अपूट करेंगी तो कितना होगा अग्या प्लस का बी एसे कैसे चल रहा है एसे डिवाइड हुआ माइनस बी प्लस का बी रिजल कितना है जीए हम नहीं के रिजल कि निकाला है बिल्कुल सई रिजलते हैं तो आई होप यह चीज़ आप लोग को समझ में आगी होगी तो किसी भी पोलिजोमेल का अगर जीड कर दो जीडो के ब्राबर पूट कर दो वहां से वेडियाबल की कुछ वेडियू मिलेगी उस वेडियाबल की वेडियू को हम क्या बोलते हैं जीडो गोलते हैं यह ज्यान आपका linear polynomial है इसके number of zeros आप लोगो कितने मिलेंगे इसके number of zeros कितने होगे इसके one ठीक है जीडो या जीडो के बनेटी जीडों होगा आगे जाके quadratic पड़ोंगे उसके maximum दो जीडों सकते हैं क्यूबिक पड़ोंगे उसके maximum 3-0 हो सकते हैं तो जीड हम आगे के आने वाले लेक्षस में देखेंगे तो देख जैसे इन पर सबस्क्राइब में जीरो क्या करना है तो क्या करें गें इस को भी आगे सोगस्ति प्रहों है पी-धिवल टू जी रो तो यहांपे क्या होगा? X प्लस 5 कितना हो जाएगा? 0 तो 5 फा हुदर जाके किसका हो क्या हो क्या? चितुका हो गिया तो यह X-Pours minus 5 है यह यह माना क्या है? 0 PX is equal X प्लस 5 का 0 निकल गार यह यह माना क्या हो क्या हो गिए? पापन सबस्के हैं, आप लोगों को समझ में आगी होगा और तो इसका 0 को आप लोगों को समझ में आगी होगी, तो यहां पर को किसके बराबर पूट करना जीडो के एडिट टू अब टू इसका बराबर पूट कर दो जीडो के बराबर पूट कर दो तो cx plus d बराबर कितना होगा 0 तो cx बराबर minus का d हो जाएगा plus का d उदर जाके और हमारे को जो x की बेड़ चाहिए तो c इदर multiply में होदे जाके divide हो जाएगा तो यहां भी क्या होगा x बराबर minus d upon c यहां पर condition भी given c not equal 0 होना चाहिए क्यों क्यों कि last मत होता है्ट हमारा एक टोपिक और हैं अभी लेक्शोक खतम होता है बिजन की बीच में क्या relation होता है उसमेरो डेडी आपने बता चुका हूँ तो इसको आप करीजिए तो इस अब हम देखते हैं कि किसी भी लीनियर कोलिगर्मियल क्या जो 0 निकल के आएगा वो और उसके जो कोफिशन्ट होगे उनके बीच में क्या डिलेशन होता है यह बार बार कभी न कभी केस्टन्स में यूज हो सकता है तो देखो सुरू कर तो जिसे मालों कि हमाने कास पॉलिगर हमने देरख लेख पी एकस रिकल एकस प्लस भी है कंडिशन्स आप लोगों को पता होने चाहिए याम पर बी को क्या बुला जाता है वह बिदान दरना कि यहां पर जो बी है इस के साथ पुई वेरिये भले नीया उसको क्या बूलेंगे जो यह यह जो ए है CTब बहुत जुक्त दो शुक्त जिसको गोल सकते हैं। और अके अब हमें तो क्या कोफिशेंट ऑफ एक्स है अब हमें तो इसके जीरो और उसके बीच में डिलेशन फाइंड करना था तो एक काम परने माल लेट जीरो ओफ पी एक्स बी एलफा यह एक सिंबल उच किया है मैंने कैसे बनाइंगे ऐसे करके यह बनेगे इसको आपने माल लिया यह इस पोलियों अब इसका क्या मतला होगा पहले तो अब नाश्ट लाइंड नम देख चुके कि जीरो कैसे परिंट करते हैं तो देर्फोर उसके साथ जब प्लस बी को जीरो के बराबर प्रूट करोंगे वही क्या है हमारा अलफा निकल क्या चाहिए यहां में तो समझा लिए कोईसे इस कर रहा हुए देख वोजार समय यह चीज समझ में आगे है कि आप लोगों के कि यहां पर बी गॉंस्टेंट हम है क्योंकि इसके साथ कोई व मं तो इसकी Parliament परोंगे शीरो निक बोलके इसको ऑन लगाँ शीयां करना थम्मी क्या क्यों हुद सुच अभार बार फ्रूंट इसका रहा हूं कि वह टुट हए कि अल्धी समय पर चाहिज ऑन पकिन अकौर प्ट्रेंग इस इसक पर प्र प्रत ह्सकी अलवव स्लिक है वह यहां से क्या होगा A x plus b बराबर कितना मिला 0 मिला यानि कि x बराबर क्या होगा बी उदर जाके minus का और यह उदर आके divide का होगी ठीक है और इस वाले 0 का हमने क्या नाम दे रखें तो मतलब हमें यह चीज़ समझ में आगया जो alpha होगा हो क्या होगा minus b upon a होगा अब यहां देखो minus b actually क्या है एक constant होता ना यहांदी alpha जो 0 आयका हो क्या होगा minus of constant divided by a क्या है एक किसका coefficient x का तो यहां पर क्या जाएगा coefficient of x यह relation होता है a b और alpha के अंदर alpha मतलब 0 के अंदर तो alpha यह जो 0 होका हो क्या होगा minus b upon a होता है यह हमेसा याद रखें अब इसको यूच के से करेंगे तो देखो question कूछ है ठीक है find 0 of px is equal 2x minus 3 इसका 0 find करना माले हो तो हम क्या करेंगे तो अब डाइल्फा पराबर क्या होगा हमें बता है minus b upon a होता है पहले compare करो यहां पर b की value कितना है minus 3 और a की value कितनी है 2 है भाई b की जगा पर minus 3 आ रहा एक तो अब आलफा बड़ाबर क्या होता है minus b upon a होता है तो minus b की जगा पर कितना है गा minus 3 जान लब ना यह जो minus है यह बाला minus किसका तब formula था यह relation का minus था इस वाले relation का यह minus और यह जो minus है minus का 3 वाला यह b का minus और यह ऐसे कैसे आएगा minus का 3 और नीचे कितना है 2 है और यहां पर कितना होगा minus minus plus 3 by 2 यह हम direct का निकाल सकते है अलफा की value निकाल सकते है एक तरीका यह भी है कि तो आप लोग क्या पर सकते हो इसको 0 of 0 of PX is equal AX plus 3 7 तो A की value हमारे को बताने है ठीके A की value हमारे को find कर लिए क्या बोला है कि PX is equal AX plus 3 है इसकी जो value का 0 कितना है 7 दे रखना है मतलब हमारे को alpha की value कितनी दे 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 लिए कुछिए नहीं होग बदा था क्या विश्य अंद पुछिए ज Cobg के सब मस्क्राइब को जाड़ी जागा कि अपर किपना है ट्रीघ है था था daher यह at還 सब्सक्राइब आपके इस सब्सक्राइब मातने का आंगे दिए सब्सक्राइब कीजिए इस वाले पाट को उसके बाद में यह चीज़ समझें कि इसी के साथ हमारा आज का लेक्चर खतम होता है नेक्स लेक्चर में हम लोग पोलिनोमिल्स के ग्राप्स को पढ़ेंगी जो कि एक लंबा लेक्चर होगा जिसमें बहुत सारे अच्छे अच्छे कोंसेप्ट हमारों को सीखने है हो सकता है कि CBSE के अंदर डाइडेक्ट वहां से इतने ज्यादा कोंसेप्ट हम आपे पढ़ने जिससे की आगे आने वाले सभी वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें तब तक के लिए थेंक्यू